एक aircraft carrier से take off और landing करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है एक normal runway 2000 feet लंबा होता है जहाँ पर plane take off और land करना बहुत ज़्यादा easy maneuver माना जाता है वहीं अगर हम बात करें दुनिया के सबसे बड़े aircraft carrier की भी तो Gerald R. Ford का जो runway है वो सिर्फ 300 feet लंबा ही है इसलिए pilots को extra measures लेने परते हैं take off और landing करने के लिए टेक off करने के लिए एक बहुती powerful और sophisticated system यूज़ किया जाता है जिसे catapol system कहा जाता है जिसमें plane के अगले wheel को attach करके उसे 240 km per hour की speed से deck से launch कर दिया जाता है इस system को nuclear reactor से जो steam प्राप्त होती है उनसे power किया जाता है और इसलिए उसके launch करने पर इस तरह से धुआ निकलने लगता है landing के समय arresting wire का use किया जाता है डेक पर तीन अलग लग तरह के wire होते हैं जिने plane को पीछे लटक रहे road से पकड़ लिया जाता है इससे plane को slow करने में आसानी होती है अगर कोई plane landing करते समय इस arresting wire को नहीं पकड़ पाता है तो कुछ ऐसा होता है